नमस्कार, स्वागत है आपका Gaon Ke Log चैनल में। मैं हूं pooja. रुख करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। कोरोना वायरस का नया म्यूटेशन Omicron सबसे पहले 24 नवंबर को दक्षिण अफ्रीका में मिला था। अब तक ये करीब 100 देशों तक पहुंच चुका है और डब्ल्यू एच ओ को डर है कि ये दुनिया के ज़्यादातर हिस्सों में मौजूद है। Omicron के कारण ब्रिटेन और फ्रांस में डर का माहौल है। वहीं नीदरलैंड में सख्त लॉकडाउन लगा दिया गया है। जर्मनी ने ब्रिटेन से आने वाले लोगों के लिए अपने दरवाजे बंद कर दिए। बात करें भारत की तो भारत में Omicron के मामलों के मिलने का सिलसिला तेज होता दिखाई दे रहा है। केंद्र और राज्य के अधिकारियों के अनुसार 11 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अब तक इसके लगभग एक सौ छप्पन मामले दर्ज किए जा चुके हैं। आने वाले दिनों में भारत को भी हालात को देखते हुए सचेत होने की ज़रूरत है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस राजेश बिंदल ने शनिवार को varanasi की दीवानी कचहरी में कहा कि उत्तर प्रदेश की अदालतों में 90 लाख केस पेंडिंग हैं। पेंडिंग केस की संख्या पूरे देश में लंबित मामलों की 20% है। न्यायिक व्यवस्था में सुधार पुराने केसेज के जल्द निस्तारण से भी संभव है। कोरोना काल में अदालतों ने टेक्नोलॉजी के साथ बहुत काम किया, आगे इसमें और भी बढ़ोतरी होने की संभावना है। हम सबका प्रयास यही होना चाहिए कि न्याय के मंदिर में कोई निराश होकर ना जाए। न्याय सबकी नज़र में होना चाहिए और उसमें विलंब नहीं होना चाहिए। यूपी विधानसभा चुनाव से पहले राज्य में फोन टैपिंग विवाद गहराता दिख रहा है। यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने योगी सरकार पर उनके और सपा नेताओं के फोन टैप कराने के आरोप लगाए हैं। अब इस मुद्दे पर उन्हें कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी का भी साथ मिलता दिख रहा है। अखिलेश यादव ने रविवार को दावा किया है कि उनका फ़ोन टैप किया जा रहा है और इसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सीधी संलिप्तता है। लखनऊ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए सपा प्रमुख ने कहा, सरकार हमारे पार्टी कार्यालय के सभी फ़ोन टैप कर रही है। सभी समाजवादी नेताओं के फ़ोन को टैप किया जा रहा है। मुख्यमंत्री खुद शाम को उन रिकॉर्डिंग को सुनते हैं। अगर आप हमसे संपर्क कर रहे हैं तो आप भी रडार पर हैं। इसके साथ ही अखिलेश यादव ने इनकम टैक्स के छापों को लेकर भी बीजेपी सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सपा नेताओं और उनके करीबियों के यहाँ इनकम टैक्स के छापे बीजेपी हार के डर से करवा रही है। अभी तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आया है, आगे सीबीआई और ईडी भी आ सकती है। वहीं अखिलेश के इन आरोपों को लेकर जब कांग्रेस महासचिव और यूपी कांग्रेस प्रभारी प्रियंका गांधी से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि सरकार को फ़ोन सुनने के बजाय काम पर ध्यान देना चाहिए। किसान आंदोलन खत्म करने के बाद घर पहुंचे राकेश टिकैत अब भी आराम करने के मूड में नहीं नजर आ रहे हैं। यूपी विधानसभा चुनाव से पहले टिकैत अब गन्ने के मुद्दे को लेकर योगी सरकार को घेरने में जुट गए हैं। साथ ही टिकैत ने सपा प्रमुख अखिलेश यादव के उस ऑफर को भी ठुकरा दिया जिसमें उन्होंने बीकेयू नेता को चुनाव लड़ने का ऑफर दिया था।
राकेश टिकैत इन दिनों शामली में मौजूद हैं। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने कहा कि यूपी में सरकार ने वादा किया था कि वो 14 दिनों में भुगतान कर देगी, लेकिन सरकार वादे पर खरी नहीं उतरी। किसानों का गन्ना मिलों पर अभी भी काफ़ी बकाया है। एआईएमआईएम के प्रमुख और सांसद ओवैसी ने चुनाव कानून संशोधन विधेयक का विरोध करने का फैसला किया है। इस कानून के तहत आधार को वोटर आईडी से लिंक कराने का प्रस्ताव है। ओवैसी ने इस संबंध में लोकसभा सचिवालय को नोटिस भेजा है। ओवैसी ने अपने नोटिस में कहा है, आधार को वोटर आईडी से लिंक करने का प्रस्ताव निजता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन है। पंजाब विधानसभा चुनाव से पहले बेअदबी की घटनाओं पर केंद्र ने पंजाब सरकार को अलर्ट जारी किया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पंजाब के सभी गुरुद्वारों, डेरों, मंदिरों के अलावा सभी धार्मिक स्थानों की सुरक्षा बढ़ाने को कहा है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि देश विरोधी तत्व पंजाब में धार्मिक भावनाएं भड़काने की कोशिश कर सकते हैं। मलेशिया में शुक्रवार से हो रही भारी बारिश के चलते बाढ़ आ गई है। इसके चलते रविवार को तीस हजार से ज़्यादा लोग बेघर हो गए हैं। सरकारी वेबसाइट के अनुसार देश के 16 राज्यों और संघीय क्षेत्रों में से 8 में शनिवार को बाढ़ का जल स्तर खतरनाक स्तर पर चला गया है, जिससे आने वाले दिनों में हालात और भी बिगड़ सकते हैं। देश के कई राज्यों में ठंड ने अपना प्रकोप बढ़ाना शुरू कर दिया है। दिल्ली में जहां तापमान में तेज गिरावट दर्ज की गई है, वहीं राजस्थान, हिमाचल समेत पूरे उत्तर भारत में शीतलहर के कारण ठंड का पारा बढ़ता और तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। राजस्थान और जम्मू कश्मीर के कई इलाकों में माइनस में तापमान पहुंच गया है। अगले तीन दिनों तक देश के कई राज्यों में शीतलहर के थमने के आसार नहीं हैं। यूपी, बिहार, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा में आगे भी शीतलहर का प्रकोप जारी रहने की आशंका जताई गई है। हाल के कुछ विवादों के चलते चर्चा में रहने वाले stand up comedian Munawar Faruqui 16 जनवरी को कोलकाता में अपना एक शो करने वाले हैं। मुनव्वर फारूकी ने शनिवार शाम को इस शो के लिए टिकट बुकिंग की लिंक अपने ट्विटर हैंडल से शेयर की है। इसमें बताया गया है कि 16 जनवरी को कोलकाता में होने वाला धंधो नाम का यह शो दो घंटे का होगा। Online ticket booking platform Book My Show के मुताबिक एक टिकट की कीमत सात सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। आपको बता दें कि इससे पहले नवंबर में कुछ दक्षिणपंथी संगठनों के विरोध के बाद बेंगलुरु में होने वाला उनका शो रद्द कर दिया गया था। दुनिया के बहुचर्चित PanamaPapers मामले में बच्चन परिवार की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। आज बॉलीवुड एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय दिल्ली के लोक नायक भवन में ईडी के सामने पेश होंगी। सूत्रों के मुताबिक ईडी के अधिकारियों ने सवालों की लिस्ट पहले ही तैयार कर ली है। दरअसल PanamaPapers मामले में भारत के करीब 500 लोगों के शामिल होने की बात सामने आई थी। इसमें नेता, अभिनेता, खिलाड़ी, बिजनेसमैन, हर वर्ग के प्रमुख लोगों के नाम हैं। इन लोगों पर टैक्स की हेराफेरी का आरोप है, जिसको लेकर टैक्स अथॉरिटी जांच में जुटी हुई है। इसी कड़ी में एक महीने पहले अभिषेक बच्चन भी ईडी कार्यालय में पहुंचे थे। वे कुछ दस्तावेज भी ईडी अधिकारियों को सौंप चुके हैं। ईडी सूत्रों के मुताबिक जल्द ही इस मामले में उनके पिता AmitabhBachchan को ईडी नोटिस देकर बुलाने वाली है।
तीन टेस्ट और तीन वनडे मैचों की सीरीज को लेकर भारतीय टीम SouthAfrica के दौरे पर है, जिसमें पहला टेस्ट मैच 26 से 30 दिसंबर के बीच खेला जाना है। भारत और SouthAfrica के बीच सेंचुरियन सुपर स्पोर्ट पार्क में खेले जाने वाले पहले टेस्ट के दौरान स्टैंड्स खाली रहेंगे। SouthAfrica में Omicron के बढ़ते हुए मामले को देखते हुए SouthAfrica cricket बोर्ड ने पहले टेस्ट के टिकट नहीं बेचने का फैसला किया है। नई कोरोना गाइडलाइन के अनुसार सरकार ने 2000 लोगों को एंट्री की अनुमति दी है, लेकिन SouthAfrica cricket बोर्ड ने बिना दर्शकों की उपस्थिति में ही पहला टेस्ट आयोजित करने का फैसला किया है। हालांकि स्टेडियम में एसोसिएशन और लोकल पदाधिकारी मौजूद रहेंगे। इसी तरह की तमाम खबरों को लेकर हम फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए Gaon Ke Log चैनल। धन्यवाद।